So, welcome guys, welcome to my channel Yoga with Dr. Rajan and welcome to my Facebook page Nirama Yoga Studio So, दोस्तों, मैं आज आप के लिए बहुत effective वीडियो लेके आए हूँ जो कि मुझे comment section में मुझे किसी ने बताया, मुझे comment किया है कि हमारे लिए please ये वीडियो बना जीजिए, आमें ये दिक्त है So, दोस्तों, उनको मैं ये बोलना चाहता हूँ मेरा आप YouTube channel search कर सकते हैं, योगा भी Dr. Rajan के नाम से उसमें मैंने इससे related already वीडियो बनाई हूए लेकिन मैं फिर से एक वीडियो उसके related बना जाता हूँ आज मैं अपने मदर को उस डिजीज के साथ लेके एक वीडियो बनाऊँगा तो दोस्तों मुझे किसी ने बोला था frozen shoulder पे वीडियो बनाऊ तो उसके लिए एक simple वीडियो बनाऊँगा आप खर बैठके frozen shoulder से आप deal कर सकते हैं, उसको ठीक कर सकते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम चोटी सी बाद एक और चीज़ बोला था हूँ तो दोस्तों मैं आपके लिए frozen shoulder पे एक आज वीडियो बनाऊँगा सबसे पहले यह समझते हैं कि frozen shoulder है क्या चीज़ा और किन लोगों को ज़दा होता है सबसे पहले प्राइम इंपॉर्टन चीज़ जो मैं बार बार बोलता रहता हूँ एक्सरसाइज इस प्राइम इंपॉर्टन जितनी देर तक आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे उतनी देर तक आपकी health, physical health, mental health तरही नहीं रहने वाली इस पर simply way है मैं बार बार अपनी वीडियो में बोलता हूँ एक्सरसाइज करनी ही पड़ेगी यह तो problems आएंगी, diseases आएंगी, बहुत कुछ आएंगी और दोस्तो frozen shoulder हम बात करें, frozen shoulder क्या चीज है तो दोस्तो जब हमारा joint ये shoulder की बात हो रही है, ये joint जब jam हो जाता है simple way में बात करेंगे, ज़्यादा complex बात नहीं करेंगे जब ये jam हो जाता है तो हमें frozen shoulder हो जाता है यह इसको periarthritis shoulder बोलते हैं, चाहिए right का चाहिए left का जिनने diabetes होती है, जिनको sugar की problem होती है उनको ये periarthritis frozen shoulder जादा रहता है, उनमें जादा दिखा जाता है लेकिन उनमें भी रहता है जो exercise नहीं करते हैं, जो अपनी shoulder की movement नहीं करते हैं तो ये होता है frozen shoulder, जैम हो जाना, अब कोई चीज जैम हो जाए, उसको कैसे खोलना है, उसको rotate किये जाता है, उसको oiling की जाती है, उसके साथ वो खुलता है तो इसी के साथ हम joints को भी ऐसे करेंगे, अगर आपको frozen shoulder की दिखत है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, कि अपने shoulder को, shoulder अगर frozen shoulder है, उसके साथ यह हमारा, यहाँ पे एक muscle होता है, जिसे rotator cuff muscle बोते हैं, उसके, उसमें भी problem आनी start हो जाती है, और ये भी shrink होना start हो जाता है तो exercise is prime important, मैं बार बार आपको बोलता हूं, और इसके लिए चलो start करते हैं, first exercise क्या है, तो let's go start करते हैं, frozen shoulder के लिए first exercise, उसके पहले exercise है, frozen shoulder के लिए आपने simply बैढ़ जाना है, आप घर पे कर सकते हैं, वैसे तो orthopedicians, physiotherapy advice करते हैं, physiotherapy करो, physiotherapy अगर आपके घर से दूर है, त तो घर पे simple exercise बताऊंगा, सभी कीजिए, आपका frozen shoulder ठीक हो जाए, जिनने नहीं हैं वो भी कीजिए कि आपको कभी frozen shoulder नहीं होगा, सबसे पहले दोनों hands को उपर कर लेंगे, hands को उपर कर लेंगे, खुड़ सा अगे हो जो, खुड़ सा अगे हो जो, और दोनों hands को ऐसे पकड लेंगे, किसी दूसरी की help ले सकते हैं आप, और दोनों हाथ को, जो shoulders को push करना है, उपर की तरफ, one, two, three, four, five, six, seven, so this is the first exercise, आपने 10 repetition इसके करने है, 10 morning, 10 evening, so यह है first exercise, second exercise, दोनों hands आपने सीधे कर लेने है, और shoulder आपने up-down करने है, up-down, चलो, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten, so यह है second exercise, frozen shoulder के लिए, और एक third exercise, जो वो भी बहुत simple है, आप rotate भी कर सकते हैं इसको, दोनों hands को बिलकुल सामने करके, और hands को ऐसे रखना है, hands को बिलकुल सीधे, और कि आपके hands ऐसे होने चाहिए, और धीरे धीरे इसको उपर करना है, उपर, one, two, three, सोड़ा उपर लेके जाना है, one, two, three, one, two, three, so this is also the frozen shoulder workout, यह तीन exercise आपने daily करनी है, और उसके साथ बड़ी important main exercise जो है, जो आप एक आपने यह लेना है, जो इसको बोलते हैं डंडा, तो डंडे को आपने shoulder के पीछे रखना है, वो दोनो hands, shoulder, डंडे पे रखना है, और इसको हलका साथ tilt करना है, one, इसमें हमारे पूरे shoulder joints है, जो पूरी movement हो रही है, lateral movement हो रही है, इसकी, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, यह भी आपने 10th repetition करने है, तो यह है दोस्तो, frozen shoulder के लिए simple workup, आप इसको daily कीजिए, आपका frozen shoulder काफी हद तक ही हो जाएगा, तो यह थी दोस्तो, आज की video, अगर आपको कोई problem है, तो इसके related आप हमें message कीजिए, और उसके, मैं simple सी एक video बनाऊंगा, और healthy रहिए, खुश रहिए, happy रहिए, exercise करते रहिए, जो की prime water है, so thank you very much, यह है आज की video, मिलते हैं next video.